हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शैलेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Agri Knowledge Plus पर। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि हम लोगों ने कल जो सीरीज चल रही AGRONOMY सस्य विज्ञान की, इसके अंतर्गत हम लोगों ने क्या पढ़ा था, धान धान की फसल के बारे में हम लोगों ने देखा था। आज उसी से रिलेटेड हम लोग क्या लेकर आए हैं, Practice Set लेकर आए हैं, जिसमें हम प्रैक्टिस करेंगे उन तमाम महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो कि विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं या संभावित प्रश्न जो जिन्हें जिनकी मतलब परीक्षा में आने की संभावना है। ऐसे प्रश्नों का हम इसके अंतर्गत प्रैक्टिस करेंगे। और ये जो सीरीज चल रही है ये सभी एग्रीकल्चर कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट से स्टूडेंट के लिए बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि ये एक ऐसी सीरीज है, इसके अंतर्गत ऐसी महत्वपूर्ण फसलों को शामिल किया जाएगा जिनसे हर एक परीक्षा में प्रश्न बनते हैं। तो ये सभी के लिए महत्वपूर्ण हो जाती है, चाहे वो वनडे एग्जाम हो या कोई पीसीएस का, ठीक है, ये सभी के लिए महत्वपूर्ण है। और इसके अलावा ये टीजीटी और पीजीटी एग्रीकल्चर के लिए भी महत्वपूर्ण सीरीज है। तो इस प्रकार से ये सभी लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी होगी। आइए हम लोग आज के सेशन की शुरुआत करते हैं मोटिवेशनल कोट्स के साथ। मोटिवेशनल कोट्स है, चौंक जाएंगे, चौंक जाएंगे मेरी उड़ान देखकर, ऐसा मैं अपना जरिया बदल दूंगा। जो मुझे नाकारा समझते हैं, जो मुझे नाकारा समझते हैं, एक दिन मैं उन सबका नजरिया बदल दूंगा। दोस्तों, ये हम तभी कर सकते हैं जब हम मेहनत करके अपने मुकाम को हासिल कर लें। और इसके लिए हम लोगों को मतलब परिश्रम तो करेंगे, लेकिन परिश्रम ऐसा होना चाहिए जिससे हम लोग क्या कहते हैं, स्मार्ट वर्क। देखिए, पढ़ता तो बहुत, पढ़ते तो बहुत से लोग हैं, लेकिन पढ़ने का एक तरीका होता है और जब हम उस तरीके से पढ़ेंगे तब भी हम अपनी मंजिल को पा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आइए इसी के साथ देखते हैं पहला क्वेश्चन जो रहा आपकी स्क्रीन पर। प्रदीप्तकालिता के आधार पर धान एक पौधा है। दीर्घ प्रदीप्तकाली, अल्प प्रदीप्तकाली, उदासीन, लास्ट है इंटरमीडिएट। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा अल्प प्रदीप्तकाली। अब हम यहाँ पे समझ लेते हैं कि ये दीर्घ प्रदीप्तकाली, अल्प प्रदीप्तकाली, उदासीन और इंटरमीडिएट प्लांट क्या होते हैं, क्योंकि यहाँ से अक्सर एक प्रश्न एग्जाम में बन ही जाता है। ठीक है, तो हम ये समझ लेते हैं जिससे कि आगे हमें बहुत काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो मतलब प्र, जो प्रदीप्तकालिता या दीप्तकालिता होती है, ये प्रकाश में जो प्रकाश की अवधि का जो पौधों पर प्रभाव पड़ता है वही क्या होती है, दीप्तकालिता या प्रदीप्तकालिता होती है। ठीक है, तो इनको हम इस प्रकार से डिवाइड कर सकते हैं, मतलब पौधों पर प्रकाश अवधि का जो प्रभाव पड़ता है उसके आधार पर इनको हम चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं। कौन-कौन से भाग हैं? लॉन्ग डे प्लांट, ठीक है, दीर्घ प्रदीप्तकाली पौधे, ओके, शॉर्ट डे प्लांट अल्प प्रदीप्तकाली पौधे, डे न्यूट्रल प्लांट उदासीन पौधे और इंटरमीडिएट या मध्यवर्ती दिवसीय पौधे, ये होते हैं इंटरमीडिएट। अब हम एक एक के बारे में समझते हैं कि दीर्घ प्रदीप्तकाली पौधे कौन से हैं, अल्प प्रदीप्तकाली कौन से हैं, उदासीन और इंटरमीडिएट कौन से हैं। सबसे पहले देखेंगे हम दीर्घ प्रदीप्तकाली पौधे। देखिए दोस्तों, दीर्घ प्रदीप्तकाली पौधे वे होते हैं जिनकी, जिनके मतलब पुष्पन क्रिया के लिए 12 घंटे से ज़्यादा प्रकाश की आवश्यकता होती है। वे पौधे क्या कहलाते हैं? दीर्घ प्रदीप्तकाली पौधे कहलाते हैं। इसके अंतर्गत मुख्यतः रबी की फसलें आती हैं, जैसे गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों। और इसके अतिरिक्त प्याज है, लहसुन, फूलगोभी, कोल क्रॉप, ठीक है, और चुकंदर, शलजम, केला और सेब, ये भी जो हैं इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। ये चीज़ आप लोग नोट डाउन कर लेंगे एक बार। प्याज, लहसुन, फूलगोभी और सभी कोल क्रॉप्स, गाजर, पालक, चुकंदर, शलजम, सेब इत्यादि, ठीक है। अब बात करते हैं अल्प प्रदीप्तकाली पौधे या शॉर्ट डे प्लांट या लघु दिवसीय प्रभावी पौधे, ठीक है। इसके अंतर्गत आप लोग सुन लीजिए, वे पौधे जिनकी पुष्पन क्रिया के लिए 12 घंटे से कम प्रकाश की आवश्यकता होती है, वे पौधे कैसे कहलाते हैं? कौन से पौधे होते हैं? शॉर्ट डे या अल्प प्रदीप्तकाली या लघु दिवसीय पौधे। इसमें से कोई भी शब्द आप लोगों को दिख सकता है, ठीक है, लिखा हुआ, इसलिए आप लोग समझ लेना। वे पौधे जिनके मतलब पुष्पन क्रिया के लिए 12 घंटे से कम प्रकाश की आवश्यकता होती है, वे शॉर्ट डे प्लांट या लघु दिवसीय पौधे या अल्प प्रदीप्तकाली पौधे कहलाते हैं। इसके अंतर्गत लगभग में सभी खरीफ की फसलें आती हैं, जैसे धान, बाजरा, ज्वार इत्यादि। और इसमें कुछ और फसलें भी हैं, जैसे शकरकंद है, अनानास है, कॉफ़ी, ठीक है, ये सब स्ट्रॉबेरी, ये सभी किसके अंतर्गत रखी गई हैं? शॉर्ट डे प्लांट के अंतर्गत रखी गई हैं। एग्जाम में कैसे प्रश्न बनता है, यहीं पे आप लोगों को दो एक चारों से एक एक एग्जाम्पल दे दिया जाएगा और आप लोगों से पूछा जाएगा इसमें से कि इसमें से short day, long day, inter inter day plant या डे न्यूट्रल प्लांट पहचान कर बताइए कौन सा किसके अंतर्गत रखा गया है। इसलिए जो एग्जाम्पल मैंने बताए हैं ये चीज़ आप लोग कहीं पर नोट डाउन कर लेंगे। अब बात आती है उदासीन पौधे। उदासीन पौधे या डे न्यूट्रल प्लांट वे पौधे कहलाते हैं जिनकी पुष्पन क्रिया पर प्रकाश अवधि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसके एग्जाम्पल आप लोग देख लीजिए, नोट कर लीजिए एक बार, जैसे बैंगन, भिंडी, टमाटर और पपीता, अमरूद इत्यादि। ये कैसे पौधे हैं और इसी के अंदर कपास भी आता है, डे न्यूट्रल प्लांट। अब बात करते हैं इंटरमीडिएट प्लांट। इंटरमीडिएट प्लांट या मतलब मध्य दिव, आवर्ती दिवसीय पौधे या जिनके मतलब ठीक है, जिनके मतलब पुष्पन क्रिया के लिए तेरह घंटे, पुष्पन क्रिया के लिए तेरह घंटे प्रकाश अवधि की आवश्यकता होती है, वे कौन से प्लांट कहलाते हैं? मध्यवर्ती दिवसीय पौधे या इंटरडे प्लांट या ठीक है कहलाते हैं। और इसके अंतर्गत मुख्य फसल कौन सी है? गन्ना की है। इसके अंतर्गत मुख्य फसल कौन सी है? गन्ना है। ये चीज़ आप लोग नोट डाउन कर लेंगे। आइए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोरो या दलुआ धान की बुआई का उचित समय, इसके बारे में मैंने आप लोगों को कल ही पढ़ाया था। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। नवंबर दिसंबर, सेकेंड है जून जुलाई, थर्ड मई जून और लास्ट है मार्च अप्रैल। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। बोरो या दलुआ, इसका राइट आंसर होगा कौन सा होगा बताइए। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा नवंबर दिसंबर। ठीक है, बोरो दलुआ जो होता है इसकी बुआई किस मंथ में होती है? नवंबर दिसंबर में होती है। इसी को बसंत ऋतु का धान भी कहा जाता है। और इसकी जो बुआई होती है मुख्यतः पश्चिम बंगाल और उड़ीसा क्षेत्र में की जाती है। और इनकी कटाई की बात कर लें तो इसकी कटाई जो होती है मार्च अप्रैल में होती है। अब नेक्स्ट देखते हैं मई जून, इसके अंतर्गत कौन सी फसल आती है धान की? औस, जिसे क्या कहते हैं औस। इसकी बुआई मई जून में की, की जाती है और इसकी कटाई जो होती है सितंबर अक्टूबर में होती है। इसे खरीफ ऋतु या खरीफ का धान भी कहा जाता है। और इसकी जो खेती होती है मुख्यतः बिहार और पश्चिम बंगाल में होती है। अब बात कर लेते हैं जून और जुलाई की। इसे अमन धान, अमन, ठीक है, और इसकी जो बुआई होती है किस मंथ में होती है? जून जुलाई में होती है और इसकी कटाई नवंबर दिसंबर में की जाती है। ठीक है, इसे रबी का धान भी कहा जाता है। समझ गए? आइए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। बासमती चावल के एक हज़ार दानों का वजन कितने ग्राम होता है? कल ही हमने इसके बारे में चर्चा की थी। जिन भाई बहनों ने कल का या जो कल की क्लास नहीं देखी वो एक बार अवश्य देख लेंगे, जिससे कि उनकी मतलब अच्छी से तैयारी हो जाएगी। ठीक है, बासमती चावल के एक हज़ार दानों का जो वजन होता है वो कितने ग्राम होता है? ये इक्कीस ग्राम होता है। ठीक है, ये चीज़ आप ये चीज़ आप लोग नोट डाउन कर लेंगे। और यहीं पे हम बात कर लेते हैं जो साधारण चावल होते हैं उनका जो परीक्षण भार, एक हज़ार दानों का वजन का मतलब होता है परीक्षण भार। साधारणतया साधारणतया जो वेट होता है वो कितना होता है? 25 ग्राम। परीक्षण भार जो कितना होता है धान का? 25 ग्राम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं, लेकिन बासमती चावल का 21 ग्राम होता है। भारत में उगाई जाने वाली चावल की किस्में किस उप स्पीसीज से संबंधित हैं? इंडिका से, जेवेनिका से, एशियाटिका से और जैपोनिका से। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा इंडिका से। भारत में जो उगाई जाने वाली चावल की किस्म है वो किस सब स्पीसीज के अंतर्गत आती है? इंडिका के अंतर्गत आती है। ठीक है, और यहीं पे हम बात कर लेते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चावल का उद्गम स्थल है, आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या है? दक्षिण पश्चिम एशिया, यूरोप, अफ्रीका, भारत और म्यांमार। जिन भाई बहनों ने कल का लेक्चर देखा होगा वो बहुत आसानी से ये सभी प्रैक्टिस को, प्रैक्टिस के जो क्वेश्चन रखे गए हैं ये सभी आसानी से हल कर लेंगे। भारत और म्यांमार, और इसके अंदर कुछ ऐसे भी प्रश्न शामिल किए गए हैं जो कि कल के प्रैक्टिस सेट में नहीं हो पाए थे, तो उनको हम आज प्रश्नों के माध्यम से समझ लेंगे। इसका राइट आंसर होगा भारत और म्यांमार या दक्षिण पूर्व एशिया। क्या होगा बताइए? दक्षिण पूर्व एशिया या भारत, बर्मा या म्यांमार क्षेत्र। ठीक है, चावल का उद्गम स्थल है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। किस कीट के द्वारा धान का टुंगरू वायरस रोग फैलता है? धान का जो टुंगरू वायरस रोग होता है वो किसके कारण फैलता है? Gall midge, leaf roller, green leaf hopper, गंधी बग। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा ग्रीन लीफ हॉपर। क्या होगा? ग्रीन लीफ हॉपर। इसी के द्वारा टुंगरू वायरस रोग फैलता है। अब हम बात कर लेते हैं यहीं पे जो धान में क्या होता है, ये रीफ रोलर, रीफ रोलर पत्ती लपेटक, ये भी धान में लगने वाला एक प्रमुख रोग है। ठीक है, और इसके अलावा आगे हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
गोल्डन राइस किस तत्व का अच्छा स्रोत है? रेटिनॉल, एस्कॉर्बिक एसिड, कैल्सीफेरॉल या थायमीन? आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, क्योंकि देख लीजिए क्वेश्चन का ट्रेंड चेंज हुआ है। अब वहाँ पे विटामिन्स के नेम नहीं लिख कर आते हैं और ज़्यादातर उनके रासायनिक नाम लिखे जाते हैं। तो आप लोगों को विटामिन्स के रासायनिक नाम भी याद रखने हैं, क्योंकि यहाँ पे जो नाम दिए गए हैं ऑप्शंस में वो सभी रासायनिक नाम दिए गए हैं। अगर आप लोगों को रासायनिक नाम पता है तभी आप लोग ये क्वेश्चन कर पाएंगे। इसका राइट आंसर होगा रेटिनॉल। क्या होगा? रेटिनॉल। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है? रेटिनॉल। एस्कॉर्बिक एसिड किसे कहते हैं? विटामिन सी को कहते हैं, ठीक है। Calciferol vitamin D, thiamine vitamin B. Okay, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व में निम्नलिखित फसलों में से किस फसल का कृषिगत क्षेत्रफल सबसे अधिक है? आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। चावल का, जौ का, गेहूं का, बाजरे का। इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा गेहूं का। जो कृषिगत क्षेत्रफल है, कल्टीवेटेड एरिया है, प्रेजेंट टाइम में किसका है सबसे अधिक? गेहूं का है। और ये जो डेटा है जो फोर्थ एस्टीमेट 2018-19 का जारी हुआ था, उसके अकॉर्डिंग गेहूं का जो क्षेत्रफल है, कृषि का क्षेत्रफल, कल्टीवेटेड एरिया सबसे अधिक है। दूसरे नंबर पर चावल है। और इससे पूर्व 2018-19 का जो फोर्थ एडवांस एस्टीमेट जारी हुआ था, इससे पूर्व इसमें प्रथम स्थान किसका था? चावल का था। ये चीज़ भी आप लोग ध्यान रखेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित किस्मों में धान की कौन सी किस्म ड्वार्फ उत्परिवर्तित है? आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। I R eight, Pusa चार सौ चौंसठ, जगन्नाथ, जया। ठीक है, आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा जगन्नाथ। इसके बारे में हम कल ने कल भी हमने इसके बारे में चर्चा की थी। जो पहली किस्म है ड्वार्फ उत्परिवर्तित, वो कौन सी है? जगन्नाथ है। और इसके अलावा एक सत्तारी वैरायटी भी आती है, ठीक है, वो भी एक ड्वार्फ उत्परिवर्तित वैरायटी है। जया की बात कर लें तो ये पहली अर्धबौनी किस्म है। I R eight, I R eight जो है इसे जादुई किस्म कहा जाता है, विश्व की पहली जादुई किस्म धान की। और ये कहाँ से निकली है? International rice research institute Philippines, ठीक है। और जिसका मुख्यालय वर्तमान में कहाँ है आप लोग बताएंगे कमेंट बॉक्स में लिखकर, ठीक है। बानोस करके नाम है, ओके। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। भारत में धान की नर्सरी तैयार करने की डेपोक विधि किस देश से प्रचलन में आई है? Madagascar, Australia, Taiwan, Philippines. Depok method की बात यहाँ पे की जा रही है, आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा, बताइए। डेपोक मेथड जो है धान की, ये कहाँ से निकली है? जी हाँ, ये फिलीपींस से निकली है। कहाँ से? फिलीपींस से। और मेडागास्कर, मेडागास्कर से कौन सी निकली है? एस आर आई पद्धति, यानी जिसे श्री पद्धति भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंडोनेशिया में उगाए जाने वाले चावल की किस्में किस उप स्पीसीज से संबंधित है? Oryza glaberrima, Oryza sativa javanica, Oryza sativa japonica, Oryza sativa indica. आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। इसके बारे में मैंने कल चर्चा की थी और अभी लास्ट में मैंने रिवीजन के लिए कुछ स्लाइडें लगाई हैं, वहाँ पे हम लोग अभी रिवीजन भी करेंगे जो कल हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। ओराइजा ग्लेबेरिमा जो होती है यह मुख्यतः अफ्रीका में, क्योंकि 24 स्पीसीज हैं धान की, जिसमें से मुख्यतः दो की खेती की जाती है, एक ओराइजा ग्लेबेरिमा और एक ओराइजा सेटाइवा, ठीक है। और हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, पूछा क्या गया है, इंडोनेशिया में उगाई जाने वाली चावल की किस्में किस सब स्पीसीज से संबंध रखती हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ओराइजा सेटाइवा जेवेनिका। क्या होगा राइट आंसर? और ये कहाँ होती है? अफ्रीका में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। और ओराइजा सटाइवा इंडिका के बारे में तो आप लोगों को पता ही है। ओराइजा सटाइवा जो कि एक डिप्लॉयड स्पीसीज है, में क्रोमोसोम की संख्या होती है, गुणसूत्र संख्या बतानी है, डिप्लॉयड वैरायटी है किसकी? ओराइजा सटाइवा की। तो इसमें गुणसूत्र संख्या कितनी होगी? 24, यानी कि लास्ट इसका डी जो डी ऑप्शन है ये करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखते हैं, किस कीट के द्वारा धान में डेड हार्ट या व्हाइट हेड का प्रकोप होता है?
आप लोगों को बताना है डेड हार्ट जो समस्या होती है डेड हार्ट की या वाइट हेड की, आप लोग बताएंगे ये किस कीट के कारण होती है। तो इसका राइट आंसर होगा स्टेम बोरर। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चावल के यहाँ पे और इसके ऑप्शन से देख लेते हैं, जैसे यहाँ पे बात कर लेते हैं, ये जो गालमीज मक्खी होती है धान में, इसके कारण जो समस्या होती है, जो रोग लगता है, उसे जानते हो क्या कहते हैं? उसे कहते हैं salivary shoot of onion leaf. ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा कि जो धान की पत्तियां होती हैं वो प्याज के पौधे की तरह आकार ले लेती हैं, इसी को क्या कहते हैं? सलाइवरी सूट और ऑनियन लीफ। ठीक है, ये किसके कारण होती है? गालमीज के कारण होती है समस्या। और ब्राउन प्लांट हॉपर जो इसमें दिया गया है सेकंड नंबर बी पे, इसके कारण ग्रासी स्टंट रोग लगता है। इसमें पत्तियां जो होती हैं धान की बिल्कुल सकरी हो जाती हैं। ठीक है, बहुत पतली पतली पत्तियां हो जाती हैं, इसे कहते हैं ग्रासी स्टंट डिजीज। और इसका जो वाहक होता है ब्राउन प्लांट हॉपर होता है। और ग्रीन लीफ हॉपर के मैंने बता ही दिया था, ग्रीन ग्रीन लीफ हॉपर से क्या लगता है? धान में टुंगरू वायरस लगता है। और स्टेम बोरर से धान का डेड हार्ट, डेड हार्ट या वाइट वाइट हेड डिजीज जो होती है धान में, ये किसके कारण लगती है? स्टेम बोरर के कारण। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। चावल के पकने के समय तापक्रम होना चाहिए 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड, 21 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड, 15 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड या 21 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा 21 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड। चावल के पकने के समय टेम्परेचर यही सर्वोत्तम टेम्परेचर माना जाता है। और इसी प्रकार जैसे गेहूं की बुआई की बात कर लें तो गेहूं की बुआई के लिए सर्वोत्तम टेम्परेचर जो होता है 21 से 22 डिग्री सेंटीग्रेड माना जाता है गेहूं के लिए बुआई। ओके, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। चावल की उत्पादकता से अधिक, मतलब उत्पादकता सबसे अधिक किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान। आप लोग इसे ध्यान से देखेंगे क्योंकि यहाँ पे अक्सर कैंडिडेट्स को डाउट हो जाता है और वो समझ नहीं पाते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे उत्पादकता यानी कि प्रोडक्टिविटी की बात की गई है, जिसमें प्रथम स्थान किसका है? पंजाब का है। ओके, और क्षेत्रफल यानी कि एरिया की बात कर ली जाए तो पहला स्थान किसका है? यूपी का है। उत्पादन की बात कर लीजिए यानी कि प्रोडक्शन की बात कर ली जाए, प्रोडक्शन, ठीक है, तो प्रथम स्थान किसका है? पश्चिम बंगाल का है।
समझ गए होंगे आप लोग। प्रोडक्टिविटी में प्रथम स्थान पंजाब का है, एरिया में प्रथम स्थान उत्तर प्रदेश का है, और चावल की उत्पादकता की बात कर ली जाए तो इसमें प्रथम स्थान किसका है? पश्चिम बंगाल का है। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और भारत में बात की जाए तो भारत विश्व में चावल मतलब सबसे बड़ा निर्यातक और क्षेत्रफल में सबसे अधिक, चावल का क्षेत्रफल जो है सबसे अधिक कहाँ पे है? भारत में है, और निर्यातक भी सबसे बड़ा भारत ही है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। धान में बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन कौन सा है? टिप्ट twenty three A, D G O जेन, नोरिन टेन, ओपेक टू। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा डी जी ओ जेन। ठीक है, और यहीं पे बात कर लेते हैं टिप्ट टू ए थ्री, ये जो होता है टिप्ट नोरिन टेन की बात कर लेते हैं, ये गेहूं में, गेहूं में जो होता है बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन कौन सा होता है? गेहूं में बौनेपन के लिए उत्तरदायी जीन जो होता है नोरिन टेन होता है। और यहीं पे हम बात करते हैं ये टिप्ट, इनके बारे में जान लेते हैं, टिप्ट ट्वेंटी थ्री ए और ओपेक टू के बारे में भी अभी हम आप लोगों को बता रहे हैं ये किससे संबंधित हैं। ओपेक ट्वेंटी टू, ट्वेंटी, ओपेक टू, ठीक है, ये मक्का में जो होता है, मक्का में, मक्का में जो जीव द्रव्य अच्छी गुणवत्ता युक्त प्रोटीन के लिए एक अच्छा स्रोत होता है, ये जो होता है मक्के में एक अच्छी प्रोटीन के लिए, ठीक है, उत्तरदायी जीन होता है मक्का में अच्छी प्रोटीन के लिए। और ये संकर जो बाजरा होता है या हाइब्रिड जो बाजरा होता है उसके लिए, उससे संबंधित ये जीन है टिप्ट ट्वेंटी थ्री ए, बाजरे से संबंधित है। डी जी ओ जेन चावल से है, नोरिन टेन गेहूं से है, और ओपेक टू जो है ये मक्का में उच्च गुणवत्ता युक्त प्रोटीन प्राप्त करने के लिए उत्तरदायी जीन है। आइए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। एजोला के सक्रिय उपयोग में कौन सा कारक संकुचित करता है? पानी की कम उपलब्धता, ग्रीष्म ऋतु के दौरान जीवित रहने की दर कम होना, ढुलाई की समस्या, उपरोक्त सभी। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, क्योंकि एजोला जो है एजोला धान में जो नाइट्रोजन की उपलब्धता कराता है, ठीक है, उसके लिए पानी की उपलब्धता बहुत ही आवश्यक होती है। अगर एजोला सक्रिय तभी हो सकता है जब खेत में पर्याप्त मात्रा में पानी उपलब्ध हो। और सेकेंड पे दिया गया ग्रीष्म ऋतु के दौरान जीवित रहने की दर कम हो जाती है। देख लीजिए, जब ग्रीष्म ऋतु होगी तो वहाँ पे पानी की उपलब्धता कम हो जाएगी और इसके जीवित रहने की संभावना कम हो जाती है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत अधिक हो जाएगा तब भी इसके जीवित रहने की मतलब संभावना कम हो जाती है और ये सही से अपना विकास नहीं कर पाता है। ढुलाई की समस्या, इसे एक स्थान से दूसरे स्थान लाने ले जाने में काफ़ी समस्या होती है। ओके, इसलिए इसका राइट आंसर क्या है? उपरोक्त सभी। चावल के पुष्पक्रम को कहते हैं पेनिकल, बाली, सिल्कुआ या स्पाइकलेट। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा पेनिकल। चावल के पुष्पक्रम को पेनिकल कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। I R eight धान की किस्म भारत में कहाँ से प्रचलन में आई? ताइवान, फिलीपींस, इंडोनेशिया या यूएसए? आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा फिलीपींस। ठीक है, I R eight जो धान की जादुई किस्म जिसे भी कहा जाता है, विश्व की जादुई किस्म, तो ये कहाँ से भारत में प्रचलन में आई? फिलीपींस से। नेक्स्ट देखते हैं, चावल उगाने के अपरंपरागत क्षेत्र कौन से हैं? पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा पंजाब व हरियाणा, क्योंकि ये सब परंपरागत क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, जबकि ये परंपरागत क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट देखते हैं, ओराइजा वंश में कुल कितनी स्पीसीज हैं? चौदह, चौबीस, बाईस, तीस। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा चौबीस। कितनी स्पीसीज हैं? चौबीस हैं, जिसमें से मात्र दो की खेती की जाती है, ओराइजा ग्लेबेरिमा और ओराइजा सटाइवा। नेक्स्ट देखते हैं, धान के पौधे की प्रारंभिक वृद्धि अवस्था में क्रेसेक किस रोग के कारण होता है? Bacterial blight, bacterial leaf streak, tungro virus या फिर आभासी कंडुआ। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा बैक्टीरियल ब्लाइट, जिसे बीएलबी भी कहते हैं, बीएलबी। ठीक है, इसी के कारण जो होता है क्रेसेक, जो क्रेसेक की समस्या होती है धान के पौधे में, इसमें क्या होता है, पत्तियां जो होती हैं किनारे से लंबी लंबी धारियां बन जाती है और ये पत्तियां सूख जाती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं।
धान के एक हेक्टेयर में रोपाई के लिए कितने क्षेत्रफल में नर्सरी की जानी चाहिए? सौ वर्ग मीटर, पंद्रह सौ वर्ग मीटर, एक हज़ार वर्ग मीटर या दो हज़ार वर्ग मीटर? आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा एक हज़ार वर्ग मीटर, क्योंकि जो नर्सरी की आवश्यकता होती है एक हेक्टेयर इज इक्वल टू कितना होता है, दस बीघा के बराबर होता है, यानी कि दस हज़ार मीटर स्क्वायर। और जो नर्सरी की आवश्यकता होती है वो एक बटे दस भाग की आवश्यकता होती है, यानी कि दस हज़ार मीटर स्क्वायर अगर आपको रोपाई करनी है तो उसके लिए एक बटे दस भाग की आवश्यकता होती है नर्सरी के लिए। तो इसका जब एक बटे दस करेंगे तो वन से वन जीरो कट जाएगा, तो कितना बचेगा, एक हज़ार मीटर स्क्वायर। ओके, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। आज चावल जो होता है कि बुआई का समय है नवंबर दिसंबर, अभी मैंने आप लोगों को बताया था, जून जुलाई, मई जून या मार्च अप्रैल। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा आज चावल यहाँ पे पूछा गया है, आज चावल का आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या है। जी हाँ, इसका राइट आंसर है आज चावल का मई जून। क्या है, मई जून। और इसे कौन सा धान कहा जाता है, खरीफ का धान भी इसे कहा जाता है, खरीफ का धान। और इसकी कटाई कब होती है, सितंबर अक्टूबर में होती है। और जो अमन धान होता है उसे शीत ऋतु का या रबी का धान कहा जाता है। बोरो को जो है बसंतकालीन धान कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। धान की खेती के लिए मृदा का उपयुक्त पीएच मान होना चाहिए चार से छः, छः से सात, पाँच से साढ़े छः, सात से नौ। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा चार से छः, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट है। ओके, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। ओराइजा ग्लेवेरिमा स्पीसीज की किस्म किस जगह पर पाई जाती है? यूरोप, एशिया, अफ्रीका, अमेरिका। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा अफ्रीका। नेक्स्ट देखते हैं। धान की नर्सरी तैयार करने की आर्द्र विधि में रोपाई के लिए पौध तैयार हो जाती है, कितने दिन में तैयार हो जाती है? आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा सी, बीस से पच्चीस दिन। ठीक है, और दस से बारह दिन की बात की जाए तो ये किस पद्धति में होती है? दस से बारह दिन में नर्सरी जो होती है तैयार हो जाती है। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका तो राइट आंसर होगा बीस से पच्चीस दिन। और दस से बारह दिन में जो होती है नर्सरी ये तैयार होती है एस आर आई पद्धति में, जिसे श्री पद्धति कहते हैं। ठीक है, जो कहाँ से निकली है? फिलीपींस से निकली है। बारह से चौदह दिन में डेपोग मेथड जो होता है, डेपोग मेथड। ये कहाँ से निकली? मेडागास्कर से। इसमें जो होता है नर्सरी के लिए कितने दिन में तैयार हो जाती है? बारह से चौदह दिन। और असिंचित क्षेत्रों की बात कर ली जाए तो यहाँ पे जो नर्सरी होती है वो तीस से पैंतीस दिन में तैयार हो जाती है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। धान की रोपाई के कितने दिन बाद प्रोपेनिल स्टाम्प एफ थर्टी फोर खरपतवार नाशी का प्रयोग करना चाहिए? दो से चार दिन, छः से आठ दिन, दस से पंद्रह दिन, बीस से पच्चीस दिन। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा छः से आठ दिन बाद। ओके, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। धान की बुआई ब्रॉडकास्टिंग और ड्रिलिंग बीज से करने पर बीज क्रमशः चाहिए सौ व साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, साठ सौ किलोग्राम, पचास सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, सौ पचास किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा सौ व साठ किलोग्राम, क्योंकि ब्रॉडकास्टिंग मेथड यानी कि बुरकाव विधि में क्या होता है, बीज जो होते हैं ज़्यादा लगते हैं, तो इसका सही आंसर क्या होगा? सौ किलोग्राम। और ड्रिलिंग मेथड में बीज कितना लगता है? साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर लगता है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। विश्व में चावल का सर्वाधिक क्षेत्रफल भारत में है, जो कि लगभग है तीस मिलियन हेक्टेयर, पैंतीस मिलियन हेक्टेयर, पचास मिलियन हेक्टेयर, पैंतालीस मिलियन हेक्टेयर। आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा पैंतालीस मिलियन हेक्टेयर। नेक्स्ट देखते हैं। धान की फसल के लिए उपयुक्त जलवायु है warm and humid, hot and humid, dry and warm, cold and warm. आप लोग बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा हॉट एंड ह्यूमिड। ठीक है, कैसी जलवायु की आवश्यकता होती है? बहुत गर्म व उष्ण जलवायु की आवश्यकता होती है। और जो ऊपर वाला दिया गया वार्म एंड ह्यूमिड, इसका मतलब होता है गर्म व उष्ण जलवायु। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। ठीक है, और यहाँ पे हमने बहुत सारे प्रश्नों का अभ्यास किया है। आइए जो हम लोगों ने कल पढ़ा था उसका एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। धान या चावल, इसका वानस्पतिक नाम है ओराइजा सटाइवा। इसका कुल है पोएसी या ग्रेमिनी। गुणसूत्र संख्या कितनी है? ट्वेंटी फोर है। उत्पत्ति स्थान इंडो बर्मा या दक्षिण पूर्व एशिया है। और जलवायु की बात कर लें तो उष्णकटिबंधीय जलवायु इसके लिए सर्वोत्तम होती है। और औसत वर्षा 150 सेंटीमीटर और जिसकी जल मांग जो होती है नब्बे से 250 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट देखते हैं बुआई का समय जो होता है धान का, जून से जुलाई होता है। बुआई के आधार पर धान का वर्गीकरण की बात कर लें तो औस, खरीफ ऋतु, मई जून में। अमन जो होता है जिसे शीत ऋतु या कौन सा धान कहते हैं, शीत ऋतु का या रबी का धान भी कहा जाता है। इसकी बुआई जो होती है जून जुलाई में होती है और ये नवंबर दिसंबर में इसका, इसकी कटाई या हार्वेस्टिंग की जाती है। बोरो, बोरो की बात कर लें तो इसे बसंत ऋतु का धान भी कहा जाता है। नवंबर दिसंबर में बुआई होती है और मार्च अप्रैल में इसकी कटिंग या हार्वेस्टिंग होती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। सिंचाई की क्रांतिक अवस्थाएं जो होती हैं इसकी बूटिंग स्टेज है जो कि मोस्ट क्रिटिकल स्टेज होती है सिंचाई के लिए, और इसके अलावा टिलरिंग स्टेज और फ्लावरिंग स्टेज, ठीक है, ये भी सिंचाई की महत्वपूर्ण क्रांतिक अवस्थाएं हैं। और ये अवस्थाएं, इन अवस्थाओं में धान में के खेत में लगभग में पाँच सेंटीमीटर जल भराव होना चाहिए। और खाद की बात कर लेते हैं तो एफ वाई एम गोबर की खाद ढाई सौ से तीन सौ क्विंटल, तीस लिख गया यहाँ पे, तीन सौ होगा, तीन सौ क्विंटल पर हेक्टेयर। नाइट्रोजन की बात कर लें तो सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, फास्फोरस साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और पोटास पचास किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। धान की जो ओराइजा वंश में कुल स्पीसीज हैं कितनी है, ट्वेंटी फोर हैं, जिनमें से मात्र दो की खेती होती है, जिससे संबंधित अभी हम लोगों ने प्रश्न भी देखा था। Oryza sativa, Oryza glaberrima. Oryza glaberrima की खेती अफ्रीका में होती है। विश्व में समस्त खाद्यान्न फसलों में उत्पादन और क्षेत्रफल दोनों के दृष्टिकोण से देखा जाए तो धान का दूसरा और गेहूं का प्रथम स्थान है। विश्व में चावल का सर्वाधिक क्षेत्रफल भारत में, जो कि लगभग पैंतालीस मिलियन हेक्टेयर है। चावल उत्पादन के मामले में पश्चिम बंगाल प्रथम स्थान पर है और उत्तर प्रदेश जो उत्तर प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रथम स्थान पर, पंजाब उत्पादकता की दृष्टि से प्रथम स्थान पर है, ठीक है। और उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है, पश्चिम बंगाल का है। भारत में उगाई जाने वाले चावल की उस उप स्पीसीज जो है, सब स्पीसीज जो है कौन सी, इंडिका है। एवं इंडोनेशिया में उगाई जाने वाले चावल की उप किस्म कौन सी है, ओराइजा सटाइवा जेवेनिका है। चावल के पुष्प कर्म को पेनिकल और छिलके डीहल्ड वाले चावल को भूरा चावल कहा जाता है। प्रदीप्तकालिता के आधार पर धान का पौधा एक अल्प प्रदीप्तकाली पौधा है, ठीक है। और विश्व की जादुई धान की किस्म I R eight को और भारत की जादुई धान की किस्म जया को कहा जाता है। धान की खेती नेक्स्ट देखते हैं। धान की खेती के लिए उपयुक्त पीएच मान चार से छः होता है और धान के दानों का परीक्षण भार पच्चीस ग्राम कितना होता है, पच्चीस ग्राम, जबकि बासमती दा-, बासमती धान के दानों का परीक्षण भार इक्कीस ग्राम होता है। धान में बौनेपन का गुण ड्वार्फिंग करेक्टर जो पाया जाता है उसके लिए उत्तरदायी जीन कौन सा है, जीन डी जी ओजेन था ओराइजा सटाइवा, जो कि एक डिप्लॉयड स्पीसीज है, जिसमें क्रोमोसोम नंबर कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है। गोल्डन राइस में विटामिन ए जो कि लगभग में थर्टी सेवन पीपीएम के तक पाया जाता है। सुपर राइस की कल्पना जी एस खुश ने दी थी। लवणीय और क्षारीय मृदाओं के लिए पहला सुपर राइस जो चावल था वो कौन सा, लूनी श्री था, जिसकी खेती लवणीय और क्षारीय दोनों प्रकार की भूमियों में आसानी से की जा सकती है। नेक्स्ट देखते हैं धान की प्रमुख किस्में।
माही सुगंधा, पूसा सुगंधा, बरानी दीप, शुष्क सम्राट, जया पद, Jaya Padma, P R S ten, Indira Sona, Masoori, I R eight, Jagannath, Lunishree, Saryu बावन, कृष्णा साकेत, इंदिरा सोना है। यहाँ पे बात कर लेते हैं शुष्क सम्राट, जो कि पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल के लिए उपयुक्त वैरायटी है, शुष्क क्षेत्रों के लिए, ठीक है, के शुष्क क्षेत्रों के लिए उपयुक्त वैरायटी है। और यहीं पे चकिया उनसठ फाइव नाइन चकिया, जी जी, सो यहाँ पे बात कर लेते हैं चकिया वैरायटी जो इसकी आती है, और एक आती है जलप्रिया और जलमंग। ये सभी मतलब जिन क्षेत्रों में जल भराव होता है उन क्षेत्रों के लिए उपयुक्त वैरायटियाँ हैं। साथ ही साथ यहाँ पे लूनी श्री जो है ये लवड़ी और क्षारीय दोनों प्रकार की मृदाओं में इसकी खेती की जा सकती है। जया की बात कर लेते हैं तो जया जो वैरायटी धान की है ये पहली अर्धबौनी किस्म है। और नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे विभिन्न प्रकार के धानों के लिए बीज की मात्रा। संकर धान जो होता है, हाइब्रिड धान जिसे कहा जाता है, हाइब्रिड धान के लिए बीज की मात्रा जो होती है वो 10 से 15 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। डेपोक विधि में डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर जो डेपोक विधि होती है उसमें जो बीज की आवश्यकता होती है डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर के हिसाब से नर्सरी में बीज डाला जाता है। श्री विधि, श्री विधि या एस आर आई मेथड में पाँच से छः किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता होती है। छिटकवा विधि में सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज की आवश्यकता होती है। वहीं पर ड्रिलिंग मेथड की बात की जाए तो यहाँ पे बीज जो होता है वो साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, आगे देखते हैं सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशंस या एस आर आई पद्धति या श्री विधि। मेडागास्कर विधि यानी धान के उत्पादन की एक, एक अच्छी तकनीक है और ये भारत के लगभग सभी क्षेत्रों में अपनाई जा रही है। और इसके अंतर्गत जो होता है पानी बहुत कम मात्रा में लगता है। ठीक है, और ये निकली कहाँ से? मेडागास्कर से निकली एक विधि है। इसके अंतर्गत जो पैदावार होती है वो लगभग 300% तक बढ़ जाती है और इस विधि में पानी, पूंजी, श्रम कम लगता है। ठीक है, ये वही विधि है जो कि बिहार के सुमंत कुमार ने लगभग 22 टन प्रति हेक्टेयर धान का उत्पादन कर अपना वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था और जो चर्चा में आ गए थे। और ये निकली कहाँ से? अफ्रीकी देश मेडागास्कर में 1983 में फादर हेनरी डी लाउलेनी ने इस तकनीक का आविष्कार किया था। आगे देखते हैं डेपोग मेथड। इस विधि का सर्वाधिक प्रयोग फिलीपींस में किया जाता है। इसमें पौध रोपाई की के लिए जो होता है ग्यारह से चौदह दिन में तैयार हो जाती है। इस विधि में तख्तों, भूमि, कंक्रीट या सरफेस या पॉलीथीन बिछाकर उस पर अंकुरित बीजों से नर्सरी तैयार की जाती है। इस विधि में जो होता है अन्य विधियों की तुलना में ढाई गुना अधिक यानी डेढ़ से तीन किलोग्राम प्रति वर्ग मीटर बीज की आवश्यकता होती है। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा 2004 को अंतर्राष्ट्रीय चावल वर्ष घोषित किया गया था। भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान भारतीय चावल अनुसंधान संस्थान हैदराबाद द्वारा धान के प्रथम बौनी किस्म जया को विकसित किया गया था, जबकि लूनी श्री जो किस्म थी ये राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान पूर्व नाम जो था केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक द्वारा निकाली गई है। ओके, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। कुछ यहाँ पे महत्वपूर्ण तथ्य दिए गए हैं धान से संबंधित। सबसे पहला दिया गया है फर्स्ट पॉइंट, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? लास बानोस, जो कि फिलीपींस में है, जो पूर्व में मनीला में था। चावल को उबालने से इसमें किस विटामिन की मात्रा बढ़ जाती है? साइनोकोबालामिन या विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा इसमें बढ़ जाती है। धान का खैरा रोग जो होता है वो जिंक की कमी और पोटास की अधिकता से होता है। धान के ब्लास्ट रोगी, ब्लास्ट रोधी जो किस्म होती है वो साबरमती और विषाक्तता रोधी फाल्गुना है। धान की खेती के लिए सर्वोत्तम जो खाद होती है अमोनियम सल्फेट होती है, जिसमें नाइट्रोजन की मात्रा बीस दशमलव छः परसेंट और सल्फर की मात्रा चौबीस दशमलव पाँच परसेंट तक होती है। धान के खेत में निकलने वाली गैस कौन सी है? मीथेन गैस है। चावल में जो खुशबू आती है वो डाई स्टाइल वन प्रोपिल के कारण होती है, प्रोलीन के कारण, ठीक है, डाई स्टाइल वन प्रोलीन। और बीजों की आनुवंशिक शुद्धता हेतु चावल में चावल में आधार बीज और प्रमाणित बीज दोनों के लिए पृथक्करण की दूरी कितनी मीटर रखी गई है? तीन मीटर की रखी गई है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे कुछ और पॉइंट दिए गए हैं, ये भी देख लेते हैं। संकर धान के जनक युआन लोंगपिंग है। कभी कभी यहाँ पे लिखा जाता है वाई एल पिंग, तो आप लोग वहाँ पे कंफ्यूज मत होना। पूसा चौदह सौ साठ ब्रांड नाम सुगंध विश्व का पहला सुपर फाइन अनाज है, ठीक है, विश्व का पहला सुपर फाइन अनाज। पानी के रिसाव को कम करने के लिए धान के में जो पडलिंग या पंखभंजन की क्रिया की जाती है। भारत विश्व का बाईस दशमलव आठ प्रतिशत धान का उत्पादित करता है, धान उत्पादित, जिसके अंतर्गत लगभग में चौवालीस मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल आता है। चावल में प्रोटीन छः से सात परसेंट, कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो बहत्तर से छिहत्तर परसेंट पाया जाता है। और ये जो हम लोग आप लोग को रिवीजन करा रहे हैं ये कल का था, जो कि कल के क्लास में जो कल की क्लास हुई थी उसे संबंधित ये रिवीजन है, ठीक है, इसलिए हम इसके बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं कर रहे हैं और फटाफट आप लोगों को एक बार ओरली बता रहे हैं। डायरेक्टोरेट ऑफ राइस रिसर्च का वर्तमान नाम क्या हो चुका है? Indian Institute of Rice Research, जो कि राजेंद्र नगर हैदराबाद में स्थित है। और सेंट्रल बात करते हैं सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट का, तो इसका भी नाम बदल चुका है, नेशनल राइस रिसर्च हो चुका है, जो कि विद्या विद्याधर नगर कटक उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। आज के सेशन में दोस्तों यहीं तक, आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट फसल के साथ, ठीक है। और मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये जो क्लास आज की रही है वो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को क्लास पसंद आई है तो आप लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और अपने मित्रों को शेयर करना, ठीक है दोस्तों। और क्लास को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.